दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को हाई कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। दिल्ली शराब घोटाले में तिहाड़ जेल में बंद केजरीवाल की मुश्किलें एक बार फिर बढ़ती नजर आ रही हैं। दिल्ली हाई कोर्ट ने cbi केस में उनकी जमानत और गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी है। ऐसे में जेल से बाहर आने के लिए अब वह Supreme Court का दरवाजा खटखटाएंगे। आम आदमी पार्टी ने इस बारे में जानकारी देते हुए कहा कि दिल्ली हाई कोर्ट के फैसले को Supreme Court में चुनौती दी जाएगी। Supreme Court में cbi की गिरफ्तारी को चुनौती देने के साथ साथ जमानत याचिका भी दाखिल की जाएगी। बता दें कि इससे पहले Supreme Court ने ही केजरीवाल को ed मामले में जमानत दी थी। हालांकि इसके बाद भी जेल से वो बाहर नहीं आ पाए थे, क्योंकि cbi ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया था और वह cbi की गिरफ्त में थे। हाई कोर्ट ने केजरीवाल की याचिका खारिज करते हुए कहा कि यह नहीं कहा जा सकता है कि उनकी गिरफ्तारी बिना किसी उचित कारण के की गई है। कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका को खारिज करते हुए ट्रायल कोर्ट जाने के लिए कहा है। बता दें कि हाई कोर्ट ने cbi द्वारा केजरीवाल की गिरफ्तारी को चुनौती देने वाली याचिका पर 17 जुलाई को अपना आदेश सुरक्षित रख लिया था। अदालत ने केजरीवाल और केंद्रीय एजेंसी के वकीलों की दलीलें सुनने के बाद 29 जुलाई को आप नेता की जमानत याचिका पर फैसला सुरक्षित रख लिया था। केजरीवाल को cbi ने 26 जून को तिहाड़ जेल से गिरफ्तार किया था, जहां वह प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ed द्वारा दर्ज धन शोधन के एक मामले में न्यायिक हिरासत में बंद थे। मुख्यमंत्री को 21 मार्च को ed ने गिरफ्तार किया था और धन शोधन मामले में निचली अदालत ने 20 जून को उन्हें जमानत दे दी थी। हालांकि उच्च न्यायालय ने निचली अदालत के आदेश पर रोक लगा दी थी। उच्चतम न्यायालय ने 12 जुलाई को ने धन शोधन मामले में अंतरिम जमानत दी थी। ed केस में Supreme Court भले ही केजरीवाल को जमानत दे चुका, लेकिन cbi वाला केस फंसा हुआ है, जिसमें अब हाई कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका खारिज कर दी है। यानी कि यह केजरीवाल के लिए एक बहुत बड़ा झटका है। अब केजरीवाल के लिए एक ही रास्ता है, वो Supreme Court का दरवाजा खटखटाएंगे और जैसे ed मामले में Supreme Court से उन्हें अंतरिम जमानत मिली थी, कोशिश करेंगे कि cbi वाले केस में भी उन्हें जमानत मिल जाए। आप ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Khabarwala24 न्यूज़।